के साथ रांची से बड़ी खबर है, उत्पाद सिपाही नियुक्ति प्रक्रिया फिर होगी शुरू। आपको बता दें कि दस सितंबर से फिर से नियुक्ति प्रक्रिया की जो दौड़ है वो शुरू कर दे, करा दी जाएगी। दौड़ के दौरान बारह अभ्यर्थियों की हालांकि इससे पहले मौत हो गई थी। मौत के बाद बहाली प्रक्रिया को स्थगित किया गया था और सी एम हेमंत सोरेन ने स्थगित करने का आदेश दिया था। एक लाख चौदह हजार बच्चे अभ्यर्थियों की होनी है दौड़। रिपोर्ट के बाद स्पष्ट होगी मौत की आखिर वजह क्या कुछ रही। क्योंकि आपको बता दें कि इस परीक्षा के दौरान दौड़ के दौरान ही कई बच्चों की जान चली गई, कई अभ्यर्थियों की जान चली गई, जिसके बाद इसको स्थगित किया गया। लेकिन अब दस सितंबर से एक बार फिर से दौड़ की ये परीक्षा होगी। परीक्षा की नई तारीख दस सितंबर से एक बार फिर से शुरू होगी। तो बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। तो रांची से खबर है, उत्पाद सिपाही नियुक्ति प्रक्रिया फिर से शुरू हो जाएगी। दस सितंबर से फिर से शुरू होगी नियुक्ति प्रक्रिया की दौड़। दौड़ के दौरान हालांकि बारह अभ्यर्थियों की मौत की खबर थी और मौत के बाद बहाली प्रक्रिया भी स्थगित हो गई थी। सी एम हेमंत सोरेन ने स्थगित करने का आदेश भी दिया था। एक लाख चौदह हजार बचे अभ्यर्थियों की होनी है दौड़ और रिपोर्ट के बाद ही स्पष्ट होगी मौत की वजह की आखिर क्या कुछ वजह रही। तमाम जानकारी के साथ हमारे संवाददाता कामरान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कामरान, क्या कुछ अपडेट है आपके पास?
देखिए, झारखंड में सीधे तौर पर उत्पाद बहाली चल रही थी, उत्पाद सिपाही की बहाली चल रही थी और बीते दिनों कई लोगों ने इस बहाली में शरीक भी हुए थे। लेकिन बहाली प्रक्रिया के दौरान पूरे झारखंड से तकरीबन बारह अभ्यर्थियों की मौत हो गई थी। इस मौत के बाद कई राजनीतिक बयानबाजी भी हुई, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप। फिर पुलिस मुख्यालय की तरफ से ये प्रेस रिलीज, एक सर्कुलर निकाला गया कि तमाम जो नियम है उनका पालन करते हुए बहाली प्रक्रिया चलाई जा रही है। लेकिन इस बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ से एक आदेश आता है इस बहाली प्रक्रिया को फिलहाल स्थगित करने को लेकर, और बहाली प्रक्रिया स्थगित कर दी गई थी। लेकिन दोबारा पुलिस मुख्यालय की तरफ से एक बार फिर पुनः बहाली प्रक्रिया शुरू करने की चिट्ठी जारी कर दी गई है। कल पुलिस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की जानकारी दी गई कि दोबारा दस तारीख से बहाली प्रक्रिया जो है वो शुरू हो जाएगी। जी।
बिल्कुल कामरान, आप हमारे साथ बने रहिएगा, तमाम अपडेट हम आपसे लेते रहेंगे। तो फिलहाल दस सितंबर से एक बार फिर से ये प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। झारखंड में सिपाही भर्ती के फिजिकल टेस्ट में बारह युवकों की मौत।